हेलो फ्रेंज यूटूब पे हमने इससे पहले जो डिजाइन स्केज करके अपलोड की थी वह बेटशिट हमने यहां पेंट कर ली है आप देख सकते हो यह बहुत ही खुपसूरत और लेटेश डिजाइन है आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और इस वीडियो में हमने पेंट करना भी बताया है तो इस वीडियो को सुरू से अन्त तक देखिएगा यह पहले हमने बेटशिट पूरी पेंटिंग आप लोगों को दिखा दे रहे हैं फिर इसके बाद हम पेंटिंग करना बताएंग कैसे हमने इस bed sheet को paint किया है निशालला आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और ये वीडियो हमारी share और like करना ना भूलेगा अपने दोस्तों में share करना ना भूलेगा और like करना ना भूलेगा और अगर आप अभी तक नए हो या हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजाएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नाटोफिकेशन आपके मॉबाइल पर पहुँच जाए और आप हर लेटिस्ट डिजाइन से जुड़ जाए हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों हमारी इस चैनल का नाम है तालिवार्ट यूटूब पे हमने बहुत सारी बेटिस्ट और प्रेंटिंग डिजाइन अपलोड की हुई है तो आप देख सकते हो अगली बार हम नेक्स टाइम और भी खुशुरत और लेटिस्ट डिजाइन आप लोगों के लिए लेकर आएंगे इस बेटिस्ट की हमने आप लोगों को पहले पूरी डिजाइन आप लोगों को दिखा दिया है इस वीडियो में हमने पहले आप लोगों को बेटिस्ट दिखाई है अब हम दिखाएंगे आप लोगों को कैसे हमने कलर किया है और कौन-कौन से कलर यूज किये हैं यह हम आप यह किया हैं यह ब्रॉस हमने दो है यह लुद्टख करते हैं को दो कि यह ब्रॉस हुद और है अच्य एक कर दो करने यह Unterserkर्णद हमकोगा रहीं हुद हम एक फ़ल ब्रिलियन्ट परपल करह गया यह हमार रोग और ब्रिBill torch है यह हमारा क्रीमसिं ल१ा क्रीयमसिंड कलर हो गया और हमारा यह अ होगया बोरंट साइना मतलब चोकलेटी कलर करें में को यह घुद कि उप लो झो ओर रोस प्रिंट किया उसमें करना है हमको यह 3 color और 3 color हमको brilliant purple जो color हमने यूज किया है पेंट करने में ह Acts यूज करेंगे और leaves रंगने के लिए हमने टीन कलर leaf में भी है हमारा यी हो गया लाइट ग्रीव हो गया और या हमारा शेप ग्रीव हो गया तो दोस्तों इहां पर हम आप लुगों को पेंट की कुछ टेप्स हैं बताएंगे और यह पेंट हमने कैसे किया है आप यह वीडियो सुरू से अंतर तक देखेगा इंशालला आप इस बेट सीट की पेंटिंग अच्छे से कर सकते हो अगर करना चाहते हो तो यह हमारा हो गया गोल्डेन कलर का रोज यह बहुत ही करना ना बुलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नॉटिपिकेशन आपके मुबाइल पर आसानी से पहुच जाए तो यहां पर हमको सबसे पहले हम यहां पर यह आप लोगों को ब्रिलियंट परपर का रोज पेंट करके ब हमको तीन कलर यूज हमने किये और यह हमारा हो गया ब्रस यह ब्रस हमको आठ नमर का ब्रस यूज किया हमने यह आप लोगों को यह ब्रस ज्यादा से ज्यादा शॉप्ट और अच्छा होना चाहिए अच्छा रहेगा ब्रस शॉप्ट रहेगा तो यह इसका जो ब्रस है यह वाला भाग वह आपका शॉप्ट रहना चाहिए इसे आपकी पेंटिंग अच्छे से होगी तो इस पेंटिंग में हमको दोस्तों आप लोगों को बहुत ज्यादा से ज्यादा सफाई का दियान देना होगा और यह चाह में रeing साफ़ जैसे आपकी बेटशीर थीधन खास मत वीटडेक्र के लिए के लिए इस वीडियो साह्म दों शीरित को कैसे इसकेच किया यह वीडियो हम यह आप लोगों क्युतों पें अपलोट कर चुके है आप हमारे जो फ्रेंस हैं वो देख लिए होंगे और समझ लिएंगे कैसे यह बेटशिट हमने sketch की है तो यहाँ पर हमने हमको paint कैसे करना यह बताएंगे यह हमारा नीचे से हो गया हमको रोज का उपरी भाग paint करना है पहले तो यह हमारा ब्रिलियंट परपर कलर हो गया है इतना हमको छोड़ देना है बाग और इसमें हमको थोड़ा सा हलका सा मामूली यह हम परपर क्रेंशन कलर लगाना है हमको हमको रंगों की मातरा बहुत कम ही लगानी है इसमें क्योंकि यह बहुत ही बारिक painting है तो इसमें सफाई का सबसे ज्य देना होगा और ब्रस को साफ करने के लिए हमको शूती आप लोग शूती कपड़े का उप्योग कीजिएगा ताकि हमारा ब्रस अच्छे से साफ हो जाए जब आप दोसरा कलर यूज करोगई कि यह कि नीचे से हमारा हो गया क्रेम्शन क्लेट कि हमको यहां पर कि राइट कलर लगाना है वाइट कलर लगा के हमको यह हमारा वाइट कलर आदे ही भाग को लगना चाहिए कि यह हमारे आदे भाग पर ही वाइट कलर लगना चाहिए दोस्तों यह पेंटिंग आप लोगों को अच्छे ले गए तो दोस्तों सेयर अपने दोस्तों में सेयर कीजिएगा और हमारी इस वीडियो को लाइप करना ना बुलेगा यह हमारी हो गई एक लीप उपरी के दोसरी लिफ में हमको बीच में यह छोड़ देना भाग इसमें हमको वाइट कलर भरना है तो वाइट कलर लगा के हमको दो तीन बार हम बरस से रफ कर देंगे यह पहले इस तरफ बरस और इस तरफ करके रफ करके सब बारी क्या मिटा देनी है यह हमारी एक लीफ तैयार होगी है यह हमारी लीफ तैयार होगी आप देख सकते हो कि देख सकते हो आप दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों कि यहां पर हमने सब कलर आप लोगों को बता दिया है यह वाइड कलर लगाने के बाद हमको शाइनिंग देनी है मतलब यह इस तरह ताकि हमारी ब्रस नहीं पता चले प्रेंटिंग में तो हमको ब्रस को अच्छे से साफ करके इस तरह साइनिंग बना बनानी है मतलब हमारा जो ब्रस पेंटिंग पर पता चले वह पता नहीं चलना चाहिए वह ब्रस को साफ करके अच्छे से हमको साइनिंग देनी है इस तरह हमको क्रिम्शन करल मिक्स करके हमारे ब्रस पर हमको हलका से लगाना है और लगाने बाद माली जी हमारा यह ब्रस में यह क्रिम्शन कलल लग गया तो पहले हमको एट करना है जैसे में हाथ पर या कहीं पर आप टेस्ट करेंगे कि हमारा पें बराबर है बरस पर तो हमको इस तरह हल्कशेड देना है ताकि हमारे पैंटिंग मतलब ये शेड बारीक और हल्का पता चलना चाहिए पैंटिंग में और नीचे से और उपर से हमको हलका हलका शेट देना है यह इस तरह और ब्रस में हमको यह ध्यान में रखना है कि बरस में हमारे हमारे बरस में एक तम मामूली पेंट लगना चाहिए और यह क्रीमशन कलर हमको मामूली ही इस पेंटिंग में एड़ करना है ब्रस में पेंट को ज्यादा तनको ज्यादा भी थोड़ा सभी ज्यादा हो जाएगा तो यह हमारी पेंटिंग थोड़ा बद्दी दिखने लगेगी तो यहाँ पेंटिंग बद्दी नहीं दिखने चाहिए यह हमने बहुत ही टिप और कठीन है पेंटिंग लेकिन दोस्तों अगर जैसे जैसे हमने पेंट किया वैसे वैसे आप फालो करोगे तो इंशालला आप पेंट जरूर कर लोगे इस पेंटिंग को इसमें शाइनिंग बहुत ज़्यादा देनी है दोस्तों आपको ध्यान में रखके नीचे से हमको थोड़ा सा बारिक सेड देना है और उपर से यहां पर हमारा रोज तयार हो गया आप देख सकते हो दोस्तों कि हमने यह पेंटिंग कैसे की है लीफ में हमको लाइट बुलू हमने एट किया पहले लीफ को हमको लाइट बुलू से इस तरह सारी पत्ति को लीफ को भर देना है वैसे आप अगर पिंट करेंगे तो पहले आपको सारी लीफ तयार कर लेनी है फिर उसके बाद रोज को पिंट करना तो ठीक रहेगा यहां पर यहां पर हमको यह वीडियो में हमने पहले आप लोगों को रोज पिंट करके बताया तो आप लोगों को ऐसे नहीं करना पहले स सीट बहुत अच्छी और श्वाप्ट हो जाएगी दोस्तों फ्रेंज और यह लीफ हमको लाइट लाइट ग्रीन हमारा हो गया और इसके बाद हमको लीफ में क्रीम शन कलर लगाना है यह हमारा कलर है हो गया यह हमारा कलर जो है हमारा बरस के आदे ही बाग पर लगना चाहिए यह शेप ग्रीन हो गया और यह हमारे आदे बाग पर हमको क्रीम शन कलर लगाना है और इसको थोड़ा सा हलका हलके हाटो से रप करना है वाकलार से हमको ये हमने तीन नमर के ब्रस से इसके पत्ति के वारिक्यां बनाई है इस तरह तो दोस्तों आप लोगों के को ये वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स हम अपने कमेंट्स यूटुब पे बेजिएगा आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा हमको और इस वीडियो को शेयर लाइक करना ना और अगली नेक्स टाइम हम और भी नई डिजाइन और लेटिस्ट डिजाइन के साथ आप लोगों के लिए नई वीडियो के साथ आएंगे आज के लिए बस इतना ही दोस्तों